So this is lecture number 10th of electromagnetic induction and in this part first we will study about eddy current और फिर हम transformer पढ़ेंगे ठीक है eddy current को समझने के लिए आप एक example देखिए आपकी पास एक metal plate है और यह यहां से hinged है और इस hinged metallic plate को हम क्या कर रहे हैं strong magnetic field में इसको ऐसे move कर रहे हैं तो जब इसको ऐसे move कर रहे हैं तो इसमें क्या होगा इस metallic plate में flux linked होगा flux change होगा और जैसे ही एक metal body में अगर हम flux change करवाते हैं तो क्या होता है एक circulating current produce होता है इस metallic body में और इसी circulating current को हम बुलाते हैं ed current अब जैसे ही ed current इसमें double up हुआ velocity इसका इधर करवा रहे थे तो eddy current develop करवाने से क्या होगा eddy current आपको पता है वो circulating होता है तो यहाँ पे lens law आएगा बोला कि जो हो रहा है यानि velocity इधर जा रहा तो इसको अपोज करो इस पे एक retarding force लगेगा metallic plate पे और इस metallic plate में क्या observe होता है यह metallic plate heat हो जाता है तो इसमें heating effect observe होता है और देखिए velocity इसका ऐसे था और इस पे retarding force लग रहा है तो basically इसका जो oscillation होगा इसमें damping oscillation इसमें retarding force लगेगा और इसको discover किया था फोकॉल की नाम की एक scientist है उसने इसको discover किया था तो इसी को बुलाते हैं eddy current अब इस phenomena को कि जब आप एक metallic plate को magnetic flux link करवाते हैं उसमें change करवाते हैं तो एक circulating current बनता है उसको eddy current कहते हैं जिसके कारण से यह phenomena होता है इसको use करते हैं induction furnace में induction furnace में क्या करते हैं basically metals को heat करने के इसमें use करते हैं eddy currents का ठीक है और electric braking में भी इसको use करते हैं electric braking में कैसे use करते हैं माल लीजिए यह rail का wheel है rail का wheel जो है basically ऐसे घूम रहा है तो हम क्या करते हैं यहाँ पे magnets लगाते हैं magnet लगाते हैं तो जब इसका movement होगा इसका angular velocity होगा इसमें तो magnetic flux इसके साथ linked होगा और अगर magnetic flux linked होगा तो आपको पता eddy current produce होगा lens lock के according इसका omega ऐसे था तो इस पे retarding force लगेगा तो यह जो wheel का motion है वो stop हो जाएगा तो electric braking में हम use करते हैं eddy currents को अब देखिए eddy currents का नुकसान ह माल लीजिए आपके पास एक metallic plate था और metallic plate में हमने क्या किया है magnetic field में इसको घुमा रहे हैं तो क्या होगा यहाँ पे eddy currents produce होगा जिसमें heat loss होगा heating effect होगा और retarding force लगेगा तो यह metallic plate कुछ दिर के बाद घुमते घुमते यह stop हो जाएगा लेकिन हम क्या करते हैं इस metallic plate को ऐसे cut करके slots में cut करके लगाते है slot में cut करके लगाईए तो area क्या होगा वो decrease कर जाएगा और आपको पता है resistance होता है अगर area decrease कर जाएगा तो इसका resistance बढ़ जाएगा resistance बढ़ जाएगा तो इसमें AD current जो है वो decrease कर जाएगा और AD current अगर decrease कर जाएगा तो ये दोनों जो phenomena देखने को मिल रहा है ये भी decrease कर जाएगा ठीक है तो ऐसे इसमें काम मिल लेते हैं similarly आपसे कभी कभी पूचता है कि transformers को हम laminate करते हैं laminate का मतलब यही हुआ lamination का यही मतलब होता है कि उसका area decrease करवाते हैं area इसलिए decrease करवाते हैं ताकि AD current का जो losses है वो decrease कर सके ठीक है अब जैसे एक concept सीखे मान लीजे आपके पास एक long copper tube है और इस long copper tube में क्या कर रहे हैं आप एक magnet free fall करवा रहे है तो यानि कि V is equal to U plus 80 लगाईएगा U 0 तो velocity जिस velocity से magnet नीचे आएगा वो होगा GT तो देखे time के साथ velocity increase करेगा लेकिन जैसे जैसे यह magnetic bar magnet का जो bar है वो नीचे नीचे आएगा तो यहाँ इस copper tube में flux change होगा तो copper tube में क्या होगा AD current develop होगा और इस पे क्या होगा एक retarding force लगेगा और जैसे से यह नीचे जाएगा यह retarding force बढ़ेगा और जो mg है इसका वो एक समय पे retarding force को balance करेगा तो net force 0 होगा acceleration 0 होगा body acquires constant velocity जिसको terminal velocity कहते है तो देखे दीरे-दीरे velocity बढ़ रहा था एक समय बाद velocity constant होगा जिसको terminal velocity कहते है next हम पढ़ने जा रहे है transformer transformer में देखिए transformer basically mutual induction के principle पे based होता है और basically transformer को हम use करते है step up और step down alternating voltage voltage को step up करने के लिए और voltage को decrease करने के लिए हम transformer यूज करते है अब transformer का आप basically सीखिए कैसे बनाते हैं transformer तो ये जो दो आपको rectangle दिख रहा होगा ये basically rectangle जो है इसको core बुलाते हैं और ये जो core है ये मैं आपको highlight कर देता हूँ ये जो rectangle आप देख रहे हैं दो तीक है इसको हम core बुलाते है core जो होता है it is made up of soft tyrant अब यहाँ एक question पूछता है कि soft tyrant ही क्यों लेते हैं ताकि जो hysteresis loss है वो decrease होता है soft tyrant यूज करने से तो core किससे बना होता है soft tyrant से फिर इसके उपर ये जो है ये पाट इसको बुलाते हैं lamination और ये जो lamination होता है ये इसलिए डालते है ताकि AD current का losses जो है वो reduce हो सके तो एक तो core किससे बना होता है soft tyrant से hysteresis loss को decrease करता है दूसरा lamination क्या करता है AD current के losses को decrease करता है तो ये याद रखना है फिर हम क्या करते हैं इधर से input लगाते है primary winding आप देख रहे हैं इधर से हमने AC supply दिया है transformer में हम AC supply ही देते हैं अगर transformer में आप input में battery या cell लगाते हैं तो transformer work नहीं करेगा तो ये भी एक question है तो याद रखिएगा कि transformer में input में हमेशा AC source लगाते हैं और ये देखिए आपके पास है load resistance ठीक है ये load resistance है ये secondary coil है ये primary coil है ठीक है अब हम यहाँ पर एक assumptions लेके चलेंगे assumptions क्या लेके चलेंगे कि जो flux change हो रहा है alternating current के कारण जो flux change हो रहा है primary में यही flux pass करेगा secondary में यानि flux change in primary that will be equal to flux change in secondary ये assumption मान के चलेंगे और जो primary में number of turns हैं वो N को उसको NP बुला रहे हैं number of turns in secondary तब आप क्या करिए जो primary में आप लगाए ये Faraday's law क्या करता है EMF generated in primary coil that will be N d5 upon dt यहाँ N लेंगे primary coil में और d5 upon dt similarly secondary coil में ये लगाएंगे आप दोनों को divide करिए divide करिएगा negative negative sign ये दोनों एक को लें तो खतम तो यहाँ से आजाएगा EMF in primary divided by EMF in secondary number of turns in primary divided by number of turns in secondary तो EMF देखिए डारी की पोस्टनेंटू number of turns तो EP क्या है voltage across primary और ES क्या है voltage across secondary आच्छा transferment दो टाइप्स का होता है step up and step down step up में क्या करते हैं जो secondary voltage है उसको बढ़ाते हैं यानि कि ES को बढ़ाते हैं EP से तो इसका मतलब कि number of turns in secondary उसको बढ़ाना परेगा number of turns in primary से और step down में क्या करते हैं secondary voltage को decrease करते हैं primary से तो ऐसे कैसे कर सकते हैं number of turns in primary coil that will be should be greater than number of turns in secondary coil अब देखिए अगर हम 100% idle या 100% efficient transformer की बात करते हैं तो उसमें आपको देखिए एक primary coil है एक secondary coil है तो इधर से जितना भी power in करते हैं power out उतना ही मिलेगा कब जब एक 100% idle transfer बना है तो power in is equal to power out आपको पता है power क्या होता है या तो V लिखिए voltage V को E भी लिख सकते हैं P into I input power कैसे लिखेंगे input का voltage into input का current output power कैसे लिखेंगे output का यानि कि secondary का voltage into secondary का current अगर 100% efficient transformer है तो input power will be equal to output power यानि EP IP यानि primary में voltage primary में current is equal to secondary में EMF और secondary में current equal होगा अब आप यहां से EP upon ES करिए तो that will be IS upon IP यह तभी यूज करेंगे जब 100% efficient transfer हो अगर efficiency आपको given है तो efficiency होता है power output upon input output क्या है power out input क्या है power in output power को ऐसे लिखते हैं तो आप efficiency से भी निकाल सकते हैं ठीक है अब देखिए basically transformer जो है आप जो transmission lines होते हैं उस पे long distance transmission अगर आपको current का long distance transmission करना है तो उसको high voltage पे करते हैं यह भी याद रखेगा high voltage पे इसलिए करते हैं क्योंकि high voltage पे करने पर current decrease करता है current decrease करने पर power होता है I square into R तो power decrease करता है यानि heat loss है वो कम होगा तो आप याद रखेगा